सस्ते अनाज के लिए खोले गए सरकारी राशन डिपो में अनाज की बांट को लेकर धुका दड़ी की बात सामने आ रही है इस मामले को लेकर फिल लौर के एक सरकारी डिपो होल्डर प्रवीन कुमार ने प्रेस कॉन्फरेस करते हुए फूर्ट सप्लाई विभाग के करमचारियों पर आरोप लगाया कि वे अनाज को बांटने में धोखा धड़ी कर रहे हैं प्रवीन कुमार ने बताया कि वे पिछले करीब एक साल से विभाग के कंट्रोलर को इस बारे में सुच कर चुके हैं लेकिन इस पर कोई भी कारेवाही नहीं की गई उन्होंने बताया कि वह DC को भी इस बारे में बता चुके हैं परंतु उन्होंने भी इस मामले पर कोई कारेवाई नहीं की उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि उल्टा उन पर ही धोका लड़ी का आरोप लगा कर उनके डीपो को सस्पेंट कर दिया गया उन्होंने प्रशासन से मांग करते हुए कहा कि वे इस मामले की जांच करवाएं और इसके साथ ही उन पर लगे आरोपो की भी जांच करें इक साल तकisch कंप्लेंट किती हुग है लें उन ने से कोई जांच निउयक हां खिनेंक вмληách लोगती तो कणक देपकस नहीं तूंपर तों आटी तू बारे इंफ्रमेशनuição करते हैं चूठियाश कहता कर दा मैं के लिए कि अपना दी किहां जारी है अन्तोध्या काड़ नो पेंटी किलो मीनने दे लिए लेकिन उन्हान जी या दिती जारी बहुत जाधा तेल आया पिछले मार्च दे 2017 में चाहिए जो सब्सक्राइब पांच लिटर भी फूरे जिलच किसे इन्हों दिता ग इस लोगी बैटेया सिरुफ मैं उनाइथे किन्यक बंदेयां लेयां दो बंदे जिने नो दादा साल होगा और नने कंप्लेंटा भी पहला कार नहीं एक गरीब बंदा कित्थे कंप्लेंट करूगा मेरे यह वार वंदा जड़ा एक साल तो अफसन दें मगर जलंदर ता केंप कंप्लेंटा करके मेरे वार के बंदा जड़ा शूट पूट पांगे वी तो पैसे होंदे बावजूद भी मेरी नहीं सोन रहा थे इस ग्रीब बंदे थी कौन सुम का दस जो एना वलो कपले बाजियां कितियां गईयां सरकार वलों ओधी पड़ताल चौनवी पड़ताल कि किती जावी